इमरान मसूद ने कांग्रेस ज्वाइन करने के साथ ही घर वापसी कर ली है, लेकिन अब इमरान मसूद ने लोकसभा चुनाव को लेकर बड़ा बयान दिया है। साथ ही खुद के प्रत्याशी होने के सवाल पर भी उन्होंने जवाब दिया है। वहीं रमेश बिधूड़ी और बसपा सांसद दानिश अली के बीते विवाद पर भी अपनी प्रतिक्रिया दी। इमरान मसूद ने कई मुद्दों पर खुलकर अपनी प्रतिक्रिया दी। कांग्रेस ज्वाइन करने के बाद इमरान मसूद ने लोकसभा चुनाव में चुनाव लड़ने के सवाल पर कहा, हम तो हमेशा चुनाव लड़ने के लिए तैयार हैं, पार्टी जहां से भी चुनाव लड़ाएगी मैं लड़ने को तैयार हूं।
कांग्रेस में आए हैं।
ये तो पार्टी का फैसला है, देखिए इसमें बहुत ज़्यादा मेरा नहीं है, पार्टी का फैसला है। पार्टी को लगेगा मैं उपयोगी हूँ तो पार्टी जहाँ चाहे इस्तेमाल करे।
तो कौन लड़ेगा वहां से? 2019 में आप इकलौते सांसद थे, शायद राहुल गांधी थे जिनकी जमानत बची थी, तो कौन और उम्मीदवार है वहां से कांग्रेस के?
ये तो पार्टी तो पार्टी का है ना, पार्टी लड़ाई लड़ूंगा ना, हम तो तैयार हैं, हम तो हमेशा लड़ने के लिए तैयार हैं।
वहीं जातिगत जनगणना के सवाल पर भी इमरान मसूद ने अपनी बात रखी और बोले, पूरे देश में जातिगत जनगणना होना चाहिए, ये एक अच्छी पहल है। जातिगत जनगणना आगे चलकर मील का पत्थर साबित होगा।
देखिए, जब तक जातिगत जनगणना नहीं होगी तब तक किसी को पता ही नहीं चलेगा। और जो बात राहुल जी ने कही कि उसको हिस्सेदारी के हिसाब से, आप हिस्सेदारी तभी तय करेंगे जब आपको पता हो कि आपकी हिस्सेदारी कितनी है। बहुत सारी ऐसी जातियां हैं जिन जातियों को कुछ मिला ही नहीं है। अब उनकी जब काउंटिंग होगी, काउंटिंग के अंदर उनका पता चलेगा कि कितना है, तो उस हिसाब से फिर आगे लोग ये इस जो अति पिछड़ा वर्ग लोग हैं उन लोगों को कुछ मिलने की दिशा में ये सबसे पहला कदम है और मील का पत्थर साबित होगा।
वहीं BJP सांसद रमेश बिधूड़ी द्वारा सदन में बीएसपी सांसद दानिश अली पर की गई टिप्पणी पर इमरान मसूद बोले, ये लोकतंत्र के मंदिर का अपमान है।
कि वो दानिश अली का अपमान नहीं है, वो अपमान लोकतंत्र के मंदिर का है, वो अपमान देश के लोकतंत्र का है। और जितनी गंदगी पार्लियामेंट के अंदर जिस तरह से बोली गई वो किसी भी कारण में स्वीकार्य नहीं होनी चाहिए थी किसी भी वहाँ के वहाँ पे बैठे हुए सदस्य को। लेकिन कुछ लोग उन्हीं को प्रोटेक्ट करने पर लग गए। तो आप तो लोकतंत्र को कहाँ लेकर के जा रहे हैं, पहले इसको तो देखें।
साथ ही इमरान मसूद ने बताया, उन्होंने बीएसपी को नहीं छोड़ा, बीएसपी ने उन्हें छोड़ा है। इसके साथ ही इमरान मसूद ने कांग्रेस में शामिल करने के लिए प्रियंका गांधी और राहुल गांधी का भी धन्यवाद किया।
बसपा को रुखसत नहीं किया, बसपा ने मुझे रुखसत किया। तो कांग्रेस असल में मैं छोड़ना नहीं चाहता था, तो अल्लाह का शुक्र है कि प्रियंका जी ने, राहुल जी ने क्लियरेंस दिया, उन्होंने उनका स्नेह मेरे साथ है, तो उन्होंने कहा तो दोबारा कांग्रेस में आ गया।
आपको बता दें कि इमरान मसूद के जरिए कांग्रेस सहारनपुर समेत पश्चिमी यूपी में मुसलमानों को अपने पाले में लाने का काम करेगी। शायद इसीलिए इमरान की कांग्रेस में वापसी हुई है, लेकिन मैदान में असदुद्दीन ओवैसी भी हैं। अब देखना होगा इमरान मसूद कांग्रेस को आने वाले चुनाव में कितना फायदा देते हैं।
ABP Ganga, खबर आपकी, जुबान आपकी।